नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं chauhan videos और आज की वीडियो में हम बात करेंगे आपके कॉन्वोकेशन के बारे में कि आपका कॉन्वोकेशन कहाँ करवाया जाता है, कहाँ आपको कॉन्वोकेशन के लिए जाना होता है। साथ ही कॉन्वोकेशन में आप क्या लेकर जा सकते हैं, क्या नहीं लेकर जा सकते, क्या गाइडलाइंस होती हैं। आज की वीडियो हमारी इसके ऊपर है, तो आप इस वीडियो को इसलिए पूरा ज़रूर देखें, अंत तक देखें। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिए और इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए। तो वीडियो की अब सीधा शुरुआत करते हैं। सबसे पहले ये जान लेते हैं कि आपका जो कॉन्वोकेशन है वो होता कहाँ है, चाहे आपका थर्टी फिफ्थ कॉन्वोकेशन है, थर्टी सिक्स कॉन्वोकेशन या थर्टी सेवन्थ कॉन्वोकेशन जो कि अगले साल होगा। कॉन्वोकेशन जो होता है वो आपका अलग-अलग जगहों पर होता है। हर रीजनल सेंटर जो है उसका कॉन्वोकेशन या तो उसी के ही रीजनल सेंटर के अंदर हो सकता है या फिर वो अपनी तरफ से जो भी वेन्यू आपके लिए सिलेक्ट करते हैं वहाँ पर कंडक्ट करवाया जा सकता है। इग्नू में क्या होता है कि एक जो कॉन्वोकेशन होता है वो मेन कॉन्वोकेशन होता है, वो जो होता है वो आपका इग्नू का मैदानगढ़ी जो मेन हेडक्वार्टर्स है वहाँ पर कंडक्ट करवाया जाता है। उसके अंदर फिर आपके आरसी, दिल्ली आरसी 1 के स्टूडेंट्स, दिल्ली आरसी 2 के स्टूडेंट, दिल्ली आरसी 3 के स्टूडेंट जो हैं वो और एनसीआर के जो रीजनल सेंटर्स हैं उनके स्टूडेंट जो होते हैं उनको कहा जाता है कि उन सबकी जो डिग्री सर्टिफिकेट है वो उनको मेन जो मैदानगढ़ी में कॉन्वोकेशन होने वाला है वहाँ पर मिल जाएगी। लेकिन हर कोई जो स्टूडेंट है वो वहाँ पर नहीं जा सकता। जैसे मान लीजिए कोलकाता के स्टूडेंट हैं या चेन्नई के रीजनल सेंटर के स्टूडेंट हैं, मुंबई के रीजनल सेंटर के स्टूडेंट हैं, पुणे के रीजनल सेंटर के स्टूडेंट हैं, वो तो दिल्ली नहीं आ सकते, दिल्ली आकर डिग्री सर्टिफिकेट कलेक्ट नहीं कर सकते। तो ऐसे जो अलग-अलग रीजनल सेंटर है जहाँ पर के स्टूडेंट्स का दिल्ली आना पॉसिबल नहीं है, तो उन स्टूडेंट्स के लिए जो रीजनल सेंटर्स होते हैं उनके वो अपनी वेबसाइट पर उनकी जगह के बारे में बता देते हैं कि या तो वो अपना रीजनल सेंटर के अंदर ही कोई छोटा सा प्रोग्राम रख लेंगे जहाँ पर आपको कॉन्वोकेशन जो है कॉन्वोकेशन की डिग्री वगैरह बांट दी जाएगी, या फिर वो किसी ग्राउंड वगैरह जो कि आपके रीजनल सेंटर के अंदर ही पड़ता हो वहाँ पर उसको वेन्यू को रखेंगे और वहाँ पर आपको एक फंक्शन करवाकर आपकी डिग्री सर्टिफिकेट जो है आपको बांट दी जाएगी। तो इसकी जो जानकारी होती है वो आपको इग्नू का जो मेन मैदानगढ़ी का बारे में जो होता है कि मेन जो कॉन्वोकेशन होने वाला है उसकी जानकारी आपको इग्नू की मेन वेबसाइट पर मिल जाती है। लेकिन आपका रीजनल सेंटर कहाँ करवा रहा है अपना कॉन्वोकेशन उसकी जानकारी आपको रीजनल सेंटर की वेबसाइट पर मिलती है। रीजनल सेंटर आपको जो भी आपने कॉन्वोकेशन के रजिस्टर करते वक्त अपनी ईमेल आईडी वगैरह दी होगी तो वहाँ पर उसकी जानकारी जो है वो आपको मेल के जरिए दे देगा। तो ये होता है कि कॉन्वोकेशन इस तरीके से इन इन जगहों पर होता है। एक होता है मेन कॉन्वोकेशन जो होता है वो इग्नू मैदानगढ़ी हेडक्वार्टर्स में होता है, जहाँ पर दिल्ली रीजनल सेंटर 1 2 3 के स्टूडेंट और नोएडा रीजनल सेंटर के स्टूडेंट होते हैं जो कि दिल्ली के आसपास रहते हैं, वो स्टूडेंट वहाँ पर उनका कॉन्वोकेशन होता है। और बाकी अलग-अलग रीजनल सेंटर्स का जो कॉन्वोकेशन का जो वेन्यू होता है वो डिसाइड करने का काम उन रीजनल सेंटर्स का होता है, चाहे वो रीजनल सेंटर के अंदर ही छोटा सा फंक्शन करवा लें या फिर उसके आसपास किसी जगह पर एक ग्राउंड में या फिर एक छोटा मोटे जगह पर उनका कॉन्वोकेशन जो है करवा कर उनको डिग्री सर्टिफिकेट डिप्लोमा बांट देते हैं। उसके बाद है उसके बाद है ऐसे स्टूडेंट जो कि कॉन्वोकेशन अटेंड नहीं करना चाहते। ज़रूरी नहीं है कि हर स्टूडेंट जो है वो चाहता है कि वो कॉन्वोकेशन जाए और वहाँ पर पर्सनली फिजिकली जाकर अपनी डिग्री को कलेक्ट करे। अगर ऐसा होता है तो उस केस में आपको सिर्फ ऑप्शन भरना होगा अपने कॉन्वोकेशन में कि कॉन्वोकेशन का जब रजिस्ट्रेशन होगा कि मैं चाहता हूँ कि मुझे डिग्री जो है मेरे घर पर मिल जाए, और आपको जब कॉन्वोकेशन हो जाएगा उसके 20 से 25 दिन के बाद आपको डिग्री जो है आपकी स्पीड पोस्ट के जरिए आपके घर में आ जाती है। अगर ऐसा भी कोई रीजनल सेंटर है जो कि किसी कारण से वो कॉन्वोकेशन आपका नहीं आयोजित करवा पाया, उनको जगह की कमी है या कोई भी किसी भी तरीके की दिक्कत है आपके रीजनल सेंटर को कि वो आपका कॉन्वोकेशन नहीं करवा पाया, तो उसमें आपको सिरदर्दी लेने की ज़रूरत नहीं है, आपकी टेंशन नहीं है, वो आपको घर में आपके डिग्री पहुंचा देंगे। ठीक, तो ये हो गया कॉन्वोकेशन का वेन्यू के बारे में। अब बात करते हैं कि क्या लेकर जा सकते हैं क्या नहीं। ये पिछले कॉन्वोकेशन जो हुआ था उसके सिक्योरिटी इंस्ट्रक्शन है, जिसमें हम यहाँ पर देखते हैं कि उसमें क्या-क्या दिशा निर्देश बताए गए थे। सबसे पहले इनविटेशन कार्ड जो नॉन ट्रांसफरेबल है, यानी कि आपको दिया गया है, आप ही आ सकते हैं, आपके बदले में कोई और आपकी डिग्री कलेक्ट करके नहीं लेकर जा सकता। ठीक, आपको साढ़े दस बजे पहुंचना होगा, यानी कि आपका कॉन्वोकेशन अगर ग्यारह बजे शुरू हो रहा है कॉन्वोकेशन का प्रोग्राम, तो उसके आधे घंटे पहले आपको पहुंचना होगा। ठीक, आपको क्या-क्या लेकर जाना है, आपको ये इनविटेशन कार्ड लेकर जाना है, उसके साथ-साथ आपको अपना आइडेंटिटी कार्ड जो है वो भी लेकर जाना होगा। इग्नू आइडेंटिटी कार्ड लेकर जाना बहुत ज़रूरी होता है, और, और भी अच्छा रहेगा कि आप इग्नू के आइडेंटिटी कार्ड के साथ अपना आधार कार्ड या ऐसा कोई अपना पर्सनल आइडेंटिटी प्रूफ जो है उसको भी लेकर जाए, ताकि आपकी पहचान वहाँ पर हो पाए कि आप वही स्टूडेंट है जिसको डिग्री मिलने वाली है। तो इग्नू का आइडेंटिटी कार्ड आप जरूर लेकर जाएं और अपना पर्सनल आइडेंटिटी प्रूफ भी आप लेकर जाएं। उसके बाद है आपको किसी भी तरीके का कोई कैमरा या किसी भी तरीके का कोई हथियार या इस तरीके का कोई ब्रीफकेस वगैरह लेकर जाने की, अंदर लेकर जाने की अनुमति नहीं दी जाएगी। ठीक, अपना मोबाइल फ़ोन जो आपको साइलेंट मोड पे रखना होगा, ताकि जब कॉन्वोकेशन हो रहा हो तो उस समय आपका मोबाइल फ़ोन ना बजे, आपको साइलेंट मोड पे उसको रखना होगा। उसके अलावा कोविड नाइन्टीन के इंस्ट्रक्शंस की मास्क वगैरह आपको पहन के आना होगा और सोशल डिस्टेंसिंग का आपको पूरा पालन करना होगा। उसके बाद स्टूडेंट ये भी ज़रूर जानना चाहते होंगे कि कॉन्वोकेशन के लिए क्या अलग से कोई अलग से कोई ड्रेस कोड है या फिर नहीं। तो इग्नू में पिछले साल जो ड्रेस कोड था वो इस तरीके से था कि मेल स्टूडेंट जो है वो वाइट या क्रीम कलर का इंडियन ड्रेस जो है वो पहनकर जा सकते हैं, और जो फीमेल स्टूडेंट्स के लिए था वो सलवार कमीज या साड़ी, सलवार कुर्ता था वो वाइट या क्रीम कलर का। तो ये जो था वो ड्रेस कोड था फीमेल स्टूडेंट्स के लिए और मेल स्टूडेंट्स के लिए वाइट या क्रीम कलर के जो है कपड़े आप पहनकर जा सकते हैं कॉन्वोकेशन के अंदर। ये पिछले साल जो हुआ था थर्टी फिफ्थ कॉन्वोकेशन, उसका ड्रेस कोड था। तो आप देख सकते हैं कि ये सब दिशा निर्देश जो है आपको गाइडलाइन जो है फॉलो करनी होंगी। तो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो आपको पसंद है तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए, शेयर जरूर कीजिए।